तो दोस्तों, आज सेवेंथ मई 2023 कल एट मई मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। तो बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर। कल जब बाजार ओपन होगा शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे आपका कड़ी नज़र होना चाहिए ये सारे इंपॉर्टेंट सेक्टर्स के ऊपर भी, ये सारे इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर भी। अब चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के एक एक करके सेक्टर का नाम, शेयर्स का नाम आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूँ। तो सबसे पहले जो दो कंपनी का शेयर हम बात करेंगे, इसके अंदर दोस्तों मुझे लगता है कि कल भारी भरकम गिरावट होने का चांस है। तो सबसे पहले कंपनी का नाम है पीरामल एंटरप्राइज लिमिटेड। इसके अंदर गिरावट क्यों होगा? क्योंकि फ्राइडे के दिन जब बाजार क्लोज हो गया था उसके ठीक बाद कंपनी का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आउट हुआ और रिजल्ट में दोस्तों एक तो मार्केट का जो एस्टिमेट था उसको बीट किया, बल्कि उसके साथ साथ बहुत ज़्यादा लॉस भी कंपनी का हुआ। मैं आपको एक बार थोड़ा सा इसका हाईलाइट दिखा के रखना चाहता हूँ, और ये कोई छोटा मोटा कंपनी नहीं है, एक बहुत बड़ा कंपनी है, ठीक है। तो लास्ट ईयर पे जहाँ पे कंपनी का टोटल इनकम हुआ था चार हज़ार एक सौ तिरसठ करोड़ रुपए। इवन लास्ट क्वार्टर की बात करें दिसंबर 22 में आप देख सकते हो टोटल इनकम का नंबर था तीन हज़ार दो सौ बत्तीस करोड़ रुपए। इस बार सीधा सीधा देखिए गिर के दो हज़ार एक सौ बत्तीस करोड़ पे पहुंच चुका है। ना केवल दोस्तों यहाँ पे गिरा, बल्कि कंपनी का जो एक्सपेंसेस है, खर्चा, वो इतना ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है, तो जिस वजह से कल अल्टीमेटली कंपनी का जो मार्जिन है वो बहुत ज़्यादा डाउन हो चुका है। देखिए माइनस एट परसेंट पे पहुँच चुका है। और अल्टीमेटली कंपनी का जो नेट प्रॉफिट हुआ था लास्ट क्वार्टर की बात करें तो आप देख सकते हो करीब करीब यहाँ पे साढ़े तीन हज़ार करोड़ के ऊपर कंपनी का नेट प्रॉफिट हुआ था, वो सीधा सीधा एक सौ छियानवे करोड़ का लॉस हुआ। इवन लास्ट ईयर पर भी देखिए कंपनी का कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं था, बट स्टिल प्रॉफिट था, एटलीस्ट लॉस नहीं था। अब समझ सकते हो एक सौ इक्यावन करोड़ की प्रॉफिट से सीधा सीधा एक सौ छियानवे करोड़ की लॉस कंपनी को इस बार सामना करना पड़ा। तो जिस वजह से मुझे लगता है कि कल पेल के ऊपर एक तो आपका नज़र होना चाहिए, मतलब पीरामल एंटरप्राइज लिमिटेड के ऊपर, और इसके अंदर आगे करेक्शन होने का भी चांस है। अब दूसरे जो कंपनी कल गिरावट होने का चांस है ऐसा मुझे लगता है, कोल इंडिया लिमिटेड। आज दोस्तों संडे के दिन कोल इंडिया लिमिटेड का कुछ टाइम पहले, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, तीन बजे के आसपास जो कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ। साथ में कंपनी, अच्छी बात यह है, शेयर होल्डर के लिए चार रुपये का डिविडेंड भी डिक्लेयर किया, ठीक है। चलो डिविडेंड का मामला तो अलग है, पर इस बार कंपनी का रिजल्ट एक तो डाउन हुआ, उसके साथ साथ मार्केट का जो एस्टिमेट था उसको दोस्तों मिस कर दिया, मतलब जो मार्केट का एस्टिमेट था उससे खराब परफॉर्मेंस कंपनी द्वारा देखने को मिला। तो चलिए आपके सामने मैं दिखाता हूँ कि किस टाइप का परफॉर्मेंस कंपनी द्वारा हुआ है। तो आप देख सकते हो कंपनी का जो नेट कंसोलिडेटेड प्रॉफिट हुआ है इस बार, मतलब क्वार्टर फोर पे पाँच हज़ार पाँच सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 17.7% डाउन। मार्केट का क्या एस्टिमेट था? तो मार्केट का एस्टिमेट था कि ऑलमोस्ट सात हज़ार सात सौ बावन करोड़ के आसपास होने का चांस। तो आप समझ सकते हो यहाँ पे कहाँ सात हज़ार सात सौ बावन करोड़ मार्केट का एस्टिमेट था, ठीक है, और कहाँ दोस्तों यहाँ पे एक्चुअल में हुआ है। तो बहुत ज़्यादा में अंतर देखने को मिला, ना केवल नेट प्रॉफिट बल्कि टोटल इनकम भी आप देखोगे वो भी देखिए यहाँ पे आ, मतलब जो मार्केट के एस्टिमेट था पैंतीस हज़ार दो सौ सत्तर करोड़ के आसपास, उससे थोड़ा सा हमें नीचे देखने को मिला। मतलब अल्टीमेटली कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे गिरावट देखने को मिला ऑलमोस्ट सत्रह परसेंट के ऊपर, और उसके साथ साथ मार्केट एस्टिमेट को बीट यहाँ पे बीट नहीं कर पाया। तो जिस वजह से ये दोनों कंपनी के शेयर के ऊपर एक तो आपका नज़र होना चाहिए, और मुझे लगता है कि ये दो कंपनी का शेयर कल मार्केट में गिरावट होने का चांस है, इवन क्रैश भी होने का पूरा पूरा चांस। अब देखिए मार्केट में हंड्रेड परसेंट कुछ भी गारंटेड तो नहीं है, बट जो सारे डेटा आउट हुआ उसके ऊपर बेस करके मैं बोल रहा हूँ।
अब हम बात करेंगे, ये तो चलो हो गया जो जो कंपनी गिर सकते हैं, कुछ ऐसे कंपनी भी है जिसके अंदर भारी भरकम तेज़ी भी होने का चांस है, जिसमें सबसे पहला नाम है Adani power limited. Last day दोस्तों हमने देखा था, मतलब फ्राइडे नाइट को लगभग ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के आसपास कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ था, जिस वजह से उस टाइम पे तो मैं अपडेट नहीं दे पाया, अदरवाइज प्लान तो सेम डे पे ही था अपडेट देने का। एनीवे सैटरडे के दिन आपको अपडेट दे दिया था। अदानी पावर का इस बार रिजल्ट अमेजिंग आया। कंपनी दोस्तों मार्केट एस्टिमेट को भी बीट किया, इवन कंपनी का क्वार्टरली प्रॉफिट बम्पर जंप देखने को मिला, इवन ईयरली प्रॉफिट के अंदर भी बम्पर ग्रोथ देखने को मिला। ना केवल प्रॉफिट बल्कि टोटल इनकम भी कंपनी का ह्यूज ग्रो किया। तो जिस वजह से अदानी पावर के ऊपर आपका नजर होना चाहिए। मोस्ट प्रॉब्ली कल इसमें पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगने का चांस है, ऐसा मुझे लगता है। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताना। नेक्स्ट है दोस्तों हमारी लिस्ट में पेटीएम। पेटीएम का देखिए इस बार लॉस जरूर हुआ, बट लॉस काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है। और सबसे अच्छी बात यह है पेटीएम की इस बार जो रेवेन्यू है उसमें काफ़ी बढ़िया ग्रोथ देखने को मिला। तो जिस वजह से मैं आपको बोलूँगा पेटीएम का रिजल्ट भी फ्राइडे के दिन मार्केट क्लोज होने के बाद आउट हुआ था, इसके ऊपर भी आपका कड़ी नज़र होना चाहिए कल जैसे ही बाजार ओपन होगा। ठीक है, अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे कंपनी जो कि कल यानी आठ तारीख को अपना क्वार्टर फोर का रिजल्ट प्रेजेंट करेगा। जैसे कि केमिकल सेक्टर की दो दिग्गज कंपनी, एक हो गया आपका आरती इंडस्ट्री लिमिटेड जिसका कल रिजल्ट आउट होगा, कभी भी आ सकता है, देखिए मार्केट आवर्स पे भी आ सकता है, आफ्टर मार्केट भी आ सकता है। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए, जैसे ही कंपनी का रिजल्ट आउट होगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। केमिकल सेक्टर का largest listed company Pidilite industry limited, इसका भी कल क्वार्टर फोर का रिजल्ट आउट होगा आठ तारीख को, तो इसके ऊपर भी आपका नज़र जरूर होना चाहिए, क्योंकि पहले से आप मालूम है कि मार्केट के अंदर उसका एडजस्टमेंट देखने को मिल जाता है। अगर ड्यूरिंग मार्केट में आ गया तो अच्छी बात है, इंस्टेंटली आपको इंपैक्ट देखने को मिल जाएगा। अब हम बात करेंगे मोस्ट वॉचेबल शेयर फ्राइडे के दिन, इवन अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे भी होने जा रहा है। H D F C bank limited last day कुछ स्पेसिफिक रीजन के कारण, जिसको ऑलरेडी हम वीडियो बना चुके हैं फ्राइडे के दिन ही, शेयर के अंदर साढ़े पाँच से छः परसेंट करेक्शन हुआ, या बोल सकते हो कि क्रैश हुआ, क्योंकि इतने बड़े बैंक साढ़े पाँच परसेंट छः परसेंट बहुत रेयरली हमें इतना करेक्शन या गिरावट देखने को मिलता है। तो H D F C bank limited की शेयर के ऊपर भी आपका कल जरूर नज़र होना चाहिए। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं एक्सपेक्ट करूंगा हर किसी से कि कमेंट करना जरूर कि H D F C bank का शेयर क्या कल ऊपर की तरफ मूव करेगा या फिर से गिरावट कल शुरू होगा और गिरते गिरते सोलह सौ रुपये के आसपास पहुंच जाएगा। ठीक है, कमेंट करके जरूर बताना। उसके साथ साथ देखिए H D F C bank, H D F C बहुत जल्दी ये दोनों कंपनी के बीच में मर्जर होगा, एक सिंगल एंटाइटी बन जाएगा। तो एच डी एफ सी के ऊपर भी आपका कल नज़र होना चाहिए, क्योंकि ये दोनों ही देखिए अल्टीमेटली निफ्टी फिफ्टी में टॉप टेन वेटेज वाला कंपनी के शेयर में है और लास्ट डे ये दोनों ही कंपनी के शेयर में गिरावट हुआ था। तो अल्टीमेटली दोस्तों ये दोनों कंपनी के शेयर आपको जरूर एक तो वॉच लिस्ट में होना चाहिए और नज़र में भी होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें, यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा, अच्छा यहाँ पे विप्रो इन्फोसिस, यहाँ पे मैं सर्च करा था वहाँ पे अटक गया था। एनीवे विप्रो इन्फोसिस कोई भी यहाँ पे आईटी सेक्टर के ऊपर नजर रखना इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि लास्ट नाइट को मतलब इंडियन मार्केट में तो यहाँ पे करेक्शन हुआ था, बट यूएस मार्केट के अंदर भारी भरकम तेज़ी के साथ क्लोजिंग देखने को मिला था। तो खास करके नैसडैक इंडेक्स जो है, जिसका ऊपर मालूम है आपको कि IT sector, tech sector listed है, वहाँ पे ऑलमोस्ट दो परसेंट से लेकर ढाई परसेंट के बीच में तेज़ी देखने को मिला। तो मोस्ट ऑफ द चांस ये है कि आईटी सेक्टर में जो लगातार करेक्शन हो रहा था वो कहीं ना कहीं दोस्तों फिर से बाउंस बैक कर सकता है, फिर से एक रिकवर होने का चांस है। और सबसे इंपॉर्टेंट शेयर रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड, तो इसको छोड़ के तो कोई शेयर हो ही नहीं सकता क्योंकि इसका वेटेज इंडिविजुअली सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो रिलायंस इंडस्ट्री की शेयर के ऊपर भी आपका नज़र जरूर होना चाहिए कल की डेट पे। तो ये कुछ इंडिविजुअल शेयर्स की हम बात कर लिया, अब हम बात करेंगे कुछ सेक्टरल वाइज। तो दोस्तों अभी हम बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी की टॉप टेन वेटेज की रिपोर्ट के ऊपर। जैसे कि आप देख सकते हैं एकदम लेटेस्ट अपडेट है एट ट्वेंटी एट अप्रैल को, मतलब हर महीने की आखिरी तारीख को जो कि यहाँ पे अपडेट होता है, तो उसके अकॉर्डिंग लास्ट टाइम जब अपडेट हुआ था ट्वेंटी एट अप्रैल two thousand twenty three को एकदम लेटेस्ट अपडेट है। अब देखिए निफ्टी फिफ्टी में है तो पचास शेयर, ये हम सभी को मालूम है, बट निफ्टी फिफ्टी को असल में चलाता है निफ्टी फिफ्टी में रहने वाला टॉप टेन वेटेज वाला कंपनी का शेयर, जिनमें सबसे ज़्यादा वेटेज है रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड, करीब 10.32 परसेंट का वेटेज है। H D F C bank, आप देख सकते हो कि क्यों इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस मैं देता हूँ इस टाइप की शेयर को, आप देख सकते हो H D F C bank का वेटेज दूसरे पोजीशन पे है nine point three eight percent का। आई सी आई सी आई बैंक, तो आप समझ सकते हो ये तीन Bank का वेटेज सबसे ज़्यादा है, सॉरी यहाँ पे तीन मतलब स्टॉक्स का, ये तीन के ऊपर तो आपका जरूर नज़र होना चाहिए। और उसके पीछे का वजह भी मैं आपको बोल दिया। एच डी एफ सी की बात करें, ऑफकोर्स इसका भी वेटेज बहुत ज़्यादा है, six point three four percent के आसपास। उसके बाद देखिए Infosys limited, I T C limited, Tata consultancy यानी टी सी एस हो गया, लार्सन एंड टुब्रो हो गया, एल टी का शेयर, कोटक महिंद्रा Bank हो गया, एक्सिस Bank लिमिटेड हो गया। तो ये दस शेयर का अगर आप साइड में ये जो वेटेज लिखा हुआ है इसको अगर आप कैलकुलेट करोगे तो करीब करीब 55 से लेके 60 परसेंट का वेटेज तो भैया ये दस शेयर में ही है, बाकी 40 में एंटायर। तो आप समझ सकते हो कि ये दस share most of the chance जिस तरफ मूव होगा मार्केट का भी चांस उसी तरफ होने का सबसे ज़्यादा है। अब हम बात करेंगे सेक्टरल वाइज, ठीक है। तो सेक्टरल वाइज अगर हम बात करें फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर, मैं क्यों बार बार बोलता हूँ कि बैंक निफ्टी में या मतलब बैंकिंग सेक्टर में इन्वेस्ट करके रखना ताकि आपका पोर्टफोलियो बहुत ज़्यादा सेफ हो जाए, मार्केट की तरह साथ यहाँ पे मूव कर सके, इसी वजह से बोलता हूँ क्योंकि फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर का वेटेज दोस्तों एक तो बहुत हेवी है, उसके साथ साथ दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, thirty eight point four four percent का वेटेज है, जिसके अंदर आपका एन बी एफ सी और बैंकिंग stock दोनों ही इंक्लूड है। उसके बाद देखिए I T sector, info information technology sector, ठीक है, जिसके अंदर आपका बड़े आईटी stock जैसे कि Tech Mahindra, Wipro, T C S, Infosys, H C L Tech, इस टाइप की शेयर शामिल है, जिसका वेटेज है twelve point seven four percent के आसपास। तो ये दो सेक्टर आपको जरूर नजर होना चाहिए। उसके साथ ही ये जो ग्रुप ऑफ शेयर, कुछ इंडिविजुअल शेयर्स मैं आपको रिकमेंड किया इस Video पे, जिसके ऊपर आपका कल जरूर नजर होना चाहिए। बाकी दोस्तों कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएगा तुरंत मैं आपको Video के साथ शेयर कर दूंगा और रिक्वेस्ट करूंगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। बाकी दोस्तों Video में कुछ भी अच्छा लगा, कुछ भी अगर आपको पूछना है, आपका अगर कोई डाउट्स है, आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। फिलहाल दोस्तों इस Video के वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट Video पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।